हेलो दोस्तों welcome to GMK English study. आज हम कुछ ऐसे वर्ड सीखने जा रहे हैं जिनके बिना इंग्लिश अधूरी है। इन वर्ड्स के बिना आप इंग्लिश बोल ही नहीं सकते, इसलिए आपको ये वर्ड सीखने बहुत ज़रूरत होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं, इनके बिना आप कभी इंग्लिश नहीं बोल सकते। तो ये बहुत ज़रूरी वर्ड्स हैं। तो चलो शुरू करते हैं, हम सीखते हैं। तो फर्स्ट इज़. इज़ का मतलब होता है हैं, हैं। ये यूज़ होता है ही, शी, इट और नेम के साथ। जैसे कि he is, she is, it is. Name के साथ राहुल इज़, रोहन इज़, ऐसे। एग्जाम्पल देख लेते हैं। He is a doctor, वह एक डॉक्टर है। नेक्स्ट एम। एम का मतलब होता है हूँ, हूँ। ये आई के साथ यूज़ होता है। Example, I am a teacher, मैं एक टीचर हूँ। नेक्स्ट आर, ये हूँ के साथ, मतलब आर का मतलब होता है हैं। ये वी, दे, यू इनके साथ यूज़ होता है। जैसे कि we are, they are, you are. Example, we are students, हम विद्यार्थी हैं। नेक्स्ट वॉज। वॉज, वॉज का मतलब होता है था, थे, थी, था, थे, थी। ये आई, ही, शी, इट और नेम के साथ यूज होता है। I was, he was, she was, ऐसे। Example, he was a singer, वह एक गायक था। नेक्स्ट वर। वर का मतलब होता है थे, थी, थे, थी। ये यू, वी, दे के साथ यूज होता है। यू वर, वी वर, ऐसे। एग्जाम्पल, दे वर डांसिंग, वे नाच रहे थे, वे नाच रहे थे। नेक्स्ट वेल। वेल का मतलब होता है गा, गे, गी, गा, गे, गी। ये I, she, he, it, name, you, we, they, ये इनके साथ यूज होता है। जैसे I will, she will, he will, ऐसे। एग्जाम्पल, आई विल प्ले, मैं खेलूँगा। नेक्स्ट हैज़, हैव, इन दोनों का मतलब होता है पास है। ये मेन वर्ब, ये मेन वर्ब और Helping Verb, ये दोनों में यूज़ होते हैं। तो हम पहले हैज़ का देख लेते हैं, मेन वर्ब का, हैज़ का। तो हैज़, हैज़ है ना, इसका रूल होता है ही, शी, इट, नेम। रूल ये होता है इसका, ही, ही हैज़, शी हैज़, ऐसे ही यूज़ होता है इसमें। Example, he has a book, उसके पास किताब है। नेक्स्ट उसके मेन वर्ब का देख लेते हैं, हैव का। हैव, इसका रूल होता है ये I have, you have, we have, ऐसे इन सब के साथ यूज़ होता है। तो example, I have a car, मेरे पास एक गाड़ी है।
अब हम ये Helping Verb में देख लेते हैं दोनों का। तो पहले हैज़ का, ये ही she it name इनके साथ यूज़ होता है। He has she has as example she has played वह खेल चुकी है। अब हम हैव देख लेते हैं। हैव ये आई you we दे इनके साथ यूज़ होता है। I have you have we have example you have played आप खेल चुके। नेक्स्ट अब आता है हैड हैड का मतलब होता है पास था। पास था। ये भी उन दोनों की तरह हैज़ हैव की तरह मेन वर्ब और Helping Verb दोनों में यूज़ होता है। तो पहले हम मेन वर्ब का कर लेते हैं। मेन वर्ब में ये I you we they he she it name इन सब के साथ यूज़ होता है। I had you had ऐसे। Example we had a bike हमारे पास एक मोटरसाइकिल थी। अब ये Helping Verb में कर लेते हैं। ये Helping Verb में भी उन सेम के साथ। I you we they he she it they he she it और नेम इनके साथ यूज़ होता है। ओके अब एग्जाम्पल ही हैड प्लेड वह खेल चुका था। नेक्स्ट बी बी का मतलब होता है हो हो। ये I you we they he she it name इन सब के साथ यूज़ होता है। आई बी यू बी ऐसे होता है। तो जैसे it can be anything example है it can be anything कुछ भी हो सकता है। नेक्स्ट बीइंग बीइंग का मतलब होता है हो रहा है, किया जा रहा है। हो रहा है, किया जा रहा है। ये I you we they he she it name इन सब के साथ यूज़ होता है। Example it's being easy for you यह तुम्हारे लिए आसान हो रहा है। नेक्स्ट बीन बीन का मतलब होता है आ रहा हूँ, आ रही हूँ, आ रहा हूँ, आ रही हूँ। ये मतलब है बीन का। ये I you we they he she it name इन सब के साथ यूज़ होता है ये। तो अब example I have been writing मैं लिखना, मैं लिखता आ रहा हूँ। नेक्स्ट शुड शुड का मतलब होता है चाहिए चाहिए।
ये I you we they he she it name सब के साथ यूज़ होता है। एग्जाम्पल यू शुड टीच तुम्हें पढ़ाना चाहिए, तुम्हें पढ़ाना चाहिए। नेक्स्ट वुड वुड का मतलब होता है गा गे गी गा गे गी। ये I you we they he she it name इन सब के साथ यूज़ होता है ये। तो इसका example he would be studying वह पढ़ रहा होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट है कैन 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 का मतलब होता है सकता है, सकती है, सकता हूँ, सकते हैं। ये कैन का मतलब होता है। ना, और ये एबिलिटी और कैन का मतलब होता है एबिलिटी ये एबिलिटी में भी यूज़ होता है कैन ओके ये एबिलिटी के लिए भी होता है ना कैन इसलिए ये कैन ना एबिलिटी के लिए होता है। इसलिए इसका, और ये है ना I you we they he she it name इन सब के साथ ये यूज़ होता है। Example I can do this work I can do this work मैं यह काम कर सकता हूँ। नेक्स्ट कुड कुड ये कैन की पास्ट फॉर्म है सेकंड फॉर्म है। इसका मतलब होता है सका, सकी, सके। और वो पास्ट ऑफ़ कैन है पास्ट फॉर्म है कैन की। तो कैन तो एबिलिटी के लिए होता है, इसलिए सकता था, सकती थी, सकते थे, ये भी इसमें यूज़ होता है। इसका रूल है I you we they he she it name ये इन सब के साथ इस्तेमाल किया जाता है। Example you could not play तुम खेल नहीं सके। नेक्स्ट नेक्स्ट है कैन बी कैन बी इसका मतलब होता है जा सकते हैं, जा सकती है, जा सकते हैं। ये I you we they he she it name इन सब के साथ यूज़ होता है। Example we can be cheated हमें धोखा दिया जा सकता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है मे इसका मतलब होता है सकता है, सकती है, सकता हूँ, सकते हैं। ये परमिशन के लिए यूज़ होता है। परमिशन और रिक्वेस्ट के लिए भी ये यूज़ होता है। तो इसका ये इस्तेमाल होता है I you we they he she it name इन सब के लिए ये इस्तेमाल होता है। तो example may I help you may I help you मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। नेक्स्ट नेक्स्ट है माइट ये मे की सेकंड फॉर्म यानी कि पास्ट फॉर्म है। इसका मतलब होता है शायद हो सकता है, शायद हो सकता है। ये I you we they he she it name इन सब के साथ ये यूज़ होता है। एग्जाम्पल ही माइट रन वह शायद भाग सकता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है मस्ट इसका मतलब होता है चाहिए चाहिए।
ये I you we they he she it name इन सब के साथ यूज़ होता है। एग्जाम्पल यू मस्ट रन तुम्हें भागना चाहिए, तुम्हें भागना चाहिए। नेक्स्ट नेक्स्ट है डू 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 का मतलब होता है क्या हूँ, क्या है, क्या हूँ, क्या है, ये डू का मतलब होता है। ये आई वी दे यू ये सिर्फ इन चारों के साथ यूज़ होता है, जैसे आई डू वी डू ऐसे। तो एग्जाम्पल डू आई राइट, क्या मैं लिखता हूँ। नेक्स्ट डज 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 का मतलब होता है क्या है, क्या है। ये ही शी इट नेम इनके साथ यूज़ होता है। Example does he play, does he play, क्या वह खेलता है, क्या वह खेलता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है डिड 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 का मतलब होता है क्या था, क्या थे, क्या थी, क्या था, क्या थे, क्या थी, ये मतलब होता है डिड का। ये सब के साथ यूज़ होता है, यानी कि I you we they he she it name इन सब के साथ ये यूज़ होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट मतलब example did you study, did you study, क्या आप पढ़े थे, क्या आप पढ़े थे। नेक्स्ट नेक्स्ट है about to, about to, about to का मतलब होता है वाला हूँ, वाले हैं, वाली हूँ, ये अबाउट टू का मतलब होता है। ये I you we they he she it name इन सब के साथ यूज़ होता है। Example I am about to study, I am about to study, मैं पढ़ने वाला हूँ, मैं पढ़ने वाला हूँ। नेक्स्ट नेक्स्ट भी अबाउट टू ही है, लेकिन ये पास्ट में है। ये अबाउट टू का मतलब इसमें होता है वाला था, वाले थे, वाली थी, ये पास्ट में। तो ये भी I you we they he she it name इन सब के साथ यूज़ होता है। Example I was about to tweet, I was about to tweet means मैं ट्वीट करने वाला था, मैं ट्वीट करने वाला था। नेक्स्ट नेक्स्ट है हैज़ टू, हैज़ टू इसका मतलब होता है ना है, नी है, ने है। ये ही शी इट नेम इनके साथ यूज़ होता है। जैसे he has to she has to it has to ऐसे। Example he has to read means उसे पढ़ना है, उसे पढ़ना है। नेक्स्ट नेक्स्ट है हैव टू हैव टू इसका मतलब होता है ना है, नी है, ने है। ये आई यू वी दे इन सब, इन इन चारों के साथ यूज़ होता है। I have to you have to we have to they have to ऐसे। Example I have to sit I have to sit मुझे बैठना है, मुझे बैठना है। नेक्स्ट नेक्स्ट है हैड टू हैड टू इसका मतलब होता है ना था ना था। ये I you we they he she it name ये इन सब के साथ यूज़ होता है। जैसे कि I had to you had to we had to they had to she had to he had to it had to ऐसे। Example he had to walk उसे चलना था, उसे चलना था। नेक्स्ट नेक्स्ट है going to going to going to का मतलब होता है करने जा रहा हूँ, करने जा रहा हूँ। और इसका एक और मतलब होता है वाला हूँ वाला हूँ। तो हम इसका रूल देख मतलब इस्तेमाल कैसे होता है वो देख लेते हैं। ये I you we they he she it name ये इन सब के साथ यूज़ होता है। Example I am going to school मैं विद्यालय जा रहा हूँ, मैं विद्यालय जा रहा हूँ। नेक्स्ट नेक्स्ट है ऑट टू ऑट टू इसका मतलब होता है चाहिए चाहिए। ये I you we they he she it name इन सब के साथ ये इस्तेमाल होता है। I ought to you ought to we ought to they ought to he ought to she ought to ऐसे। Example you ought to respect elders आपको बड़ों का सम्मान करना चाहिए, आपको बड़ों का सम्मान करना चाहिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू, धन्यवाद।